हजरत ख्वाजा करीब नवाज रहमतुल्ला अलेही के बड़े साहिब जादे हजरत बाबा फखर रहमतुल्ला अलेही के उर्स मुबारक में शिर्कत करने के लिए हजारो जायरिन पैदल अजमेर से सरवार रवाना हुए अजमेर दर्गा की ओर से चादर के जुलूस के बाद मुलक भर से अजमेर आए जायरिन और इस्तानिय अकीदत मन्नों ने बाबा फखर की दर्गा सरवार शरी पहुंच कर हजरी थी इन सभी पैदल जाहरिन के लिए अजमेर से सरवार तक अकीदत पमणों ने कई खाने पीने के कैम्प भी लगा मुंबई से आए अब्दुल्मणान शेख द्वारा पैदल यात्रियों के लिए मेडीकल से लेकर खाने पीने तक के कैम्प लगाए गये जिसमें पैरों की तकलीर ठकान और पाओं के च्छालों का इलाज किया गया इस खिद्वल में अब्दुल मनान शेक के परिवारिक सभी सदस्यों ने अपनी सेवाई दी हातों में जंडे और लगों पर ख्वाजा ख्वाजा दिलों में मननतें मुरादे लिए हजारों जायरे हजरत ख्वाजा फक्रुदी जिष्टी रहम दुल्ला अलाही के दिवाने जो 63 किलो मेटर के लंबे सफर के लिए पैदल ही निकल पड़े आशी के ख्वाजा में कोई नोजवान तो कोई बुजुर्ग नजराया तो इस अकीदत मंदों में नन्ने मुन्ने बच्चे और महिलाए भी पैदल चलने में पीछे नहीं रही हर एक शक्स बस बाबा फगर की यादों में चलता ही नजराया फिर उसके पाउं में छाले पड़े या दर्द बड़े वो तो सिर्फ तेज धूप में चलता ही चला गया इसानिय अकीदत मंदों के अलावा सरवाड शरीब जाने वालों में देश के अलग लग राज्यों से जायरिन आये अजमेर शरीब दरगहा से सरवाड के लिए चादर का जलूस जैसे जैसे रवाना हुआ वैसे ही पैदल जाने वाले जायरिनों की संख्या भी बढ़ती गई हर साल तीन शवान को चादर का जलूस निकाला जाता है जिसमें सभी धर्म के लोग शामिल होते हैं आप निगाए करम फर्मा दीजिए अल्ला मांगा वो भी अता कर दीजिए मांगने से रह गया व भी अता कर दीजिए लालवीन भाग लाइला इल्ला मुहम्मद रसूल अल्लाह सब्सक्राइब